Hello friends, welcome to our new video of Ruchi Soya. तो फ्रेंड्स, Ruchi Soya से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे, जिसका एफपीओ आने वाला है। I think आ चुका है, आज ही इसका पहला डे था। तो उसके बारे में सारे अपडेट शेयर करेंगे और फिर बाद में हम डिस्कस करेंगे कि Ruchi Soya का एफपीओ खत्म होने के बाद शेयर प्राइसेस में किस तरीके की हलचल हमें देखने को मिल सकती है, क्या हमें गेन हो सकता है, क्या हमें लॉस हो सकता है। तो वीडियो के सब में सबसे पहले फ्रेंड्स आप लोगों को एक छोटी सी रिक्वेस्ट, आखिरी तक इस वीडियो को देखना बिना स्किप करे, ताकि आपको पूरी डिटेल में जो है इस पर्टिकुलर शेयर के बारे में अंडरस्टैंडिंग आ जाए और इससे आपको डेफिनेटली जो है मैं गारंटी करता हूँ हेल्प होगा कि आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन एफपीओ के थ्रू बनानी चाहिए या नहीं चाहिए, उसके बारे में आइडिया आ जाएगा। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स आप लोगों के लिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने अभी तक किया नहीं है तो, क्योंकि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कर दोगे तो आपको सिर्फ एक सेकंड लगेगा उसके लिए, लेकिन सारे ट्रेंडिंग शेयर्स के बारे में जो वीडियोस हमारा चैनल कवर करता है वो सारे आपको जो है मिलते रहेंगे टाइम टू टाइम। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहला जो अपडेट है यहाँ पे अगर आप देखोगे, Ruchi Soya का जो एफपीओ है उसका जो वो हो चुका है 12% सब्सक्राइब ऑन फर्स्ट डे। तो किसने किसने सब्सक्राइब किया है उसको सबसे पहले हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। उससे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे आप एक बार करंट प्राइस पे जो है नज़र डालिए, वो है 872, जो कि ऑलमोस्ट 2.76% डाउन है। और जो एफपीओ आया है वो किस प्राइस से ऑफर किया गया है यहाँ पे आप देख सकते हो, 650 रुपीस अ पीस, मतलब करंट वैल्यू से ये पर्टिकुलर जो प्राइस है वो काफ़ी नीचे है। तो जनरली ऐसा होता नहीं है किसी भी शेयर के बारे में, अगर उसका मार्केट कैपिटल जो है काफ़ी अच्छा है और शेयर प्राइस भी काफ़ी अच्छी है तो एफपीओ की जो प्राइस है वो क्लोज टू समथिंग रुपीस जो है होनी चाहिए, ना कि ड्रास्टिकली इतना नीचे, क्योंकि यहाँ पे ये <clears throat> ऑफरिंग जो है वो इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के लिए और फंड रेस करने को जो है रेस की गई है, उसी की वजह से जो है प्राइस कम रखी गई है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे Ruchi Soya industries follow on public offering, FPO grant 12% subscription on Thursday, the first day of the share sale. तो पहले दिन 12% सब्सक्रिप्शन हुआ। Bulk of the bids so far have come from retail investor. तो जो बल्क में जो बीड्स आई है उसमें रिटेल इन्वेस्टर्स और एम्प्लॉयज जो है उनकी तरफ से आई है। तो यहाँ पे प्राइस मैंने आप लोगों को बता दी है कि यह है the lower end of the price band is 615 per share. तो यहाँ पे आप देखिए लोअर बैंड जो है यहाँ पे है, आ, 615 रुपीज़ पर शेयर और अपर एंड जो है वो 650 अ पीस है। प्राइस बैंड जो पर्टिकुलरली एक शेयर के बदले जो है इस एफपीओ में जो है मांगा गया है। तो यहाँ पे अगर हम कंसिडर करेंगे तो जितना प्लान है उससे ऑलमोस्ट 88% अभी भी सब्सक्राइब होना बाकी है ये पर्टिकुलर एफपीओ। तो आने वाले दिनों में डेफिनेटली इसके ऊपर अपडेट आएंगे कि कितना परसेंट जो है ये पर्टिकुलर शेयर सब्सक्राइब हुआ है एफपीओ के थ्रू।
और कैसे इसमें जो है इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट होते हैं। ये पहला अपडेट था। दूसरा अपडेट अभी हम जो कवर कर रहे हैं यहाँ पे आप देखिए, आप स्क्रीन पे देख सकते हो, मेंशन किया है कि Ruchi Soya will be debt free by April 2022। तो बहुत बड़ा अपडेट ये रामदेव बाबा की तरफ से किया गया है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे विद इन थ्री मंथ्स 3300 करोड़ का डेप्ट जो है वो नेक्स्ट मंथ ही क्लियर करने वाले हैं। वो कहाँ से करने वाले हैं? डेफिनेटली इस एफपीओ में जो पैसा रेज होने वाला है उससे करने वाले हैं। इसकी वजह से इतना स्ट्रांगली उन्होंने बोला है कि हम डेट फ्री बनना चाहते हैं 2000 अप्रैल के 22 तक। लेकिन क्या ये हो पाएगा, ये टाइम ही बताएगा, क्योंकि बाकी भी बहुत सारी कॉस्ट होती है जब एफएमसीजी सेगमेंट का कोई कंपनी ऑपरेट करना होता है तो, तो वो भी कॉस्ट वहाँ पे इंक्लूड होगी। तो एक्चुअल में वो अप्रैल 2022 तक डेट फ्री होते नहीं होते वो हमें आने वाले समय में पता चल जाएगा। Aiming to make Patanjali and Ruchi Soya number one FMCG firm in five years Ramdev Baba. तो यहाँ पे अगर आप बोल रहे हो कि डेट फ्री बन जाएगी 2022 में ही कंपनी, इसका मतलब जितना भी कंपनी बिजनेस करेगी वो प्रॉफिट में चला जाएगा। उसके बाद भी यहाँ पे स्टेटमेंट देखिए क्या है, वो ये है कि आने वाले पाँच सालों में जो है ये दो एफएमसीजी कंपनी जो रामदेव बाबा की से बिलोंग करती है, इनको वो नंबर वन एफएमसीजी फर्म बनाना चाहते हैं। तो इटसेल्फ अ पॉजिटिव अपडेट जो है उनकी तरफ से दिया गया है, लेकिन इतना इजी नहीं होता है क्योंकि मार्केट में और भी दूसरी कंपनीज है जो एफएमसीजी सेगमेंट में एडिबल ऑयल्स के ऊपर ऑलरेडी काम कर रही है। तो डेफिनेटली अगर एस्पिरेशन है प्रमोटर ग्रुप की तरफ से तो डेफिनेटली जो है उस तरीके से काम भी होगा इस पर्टिकुलर कंपनी में, वो भी आने वाले दिनों में जो है अपडेट हमें मिलता रहेगा। उसके बाद आप देखिए जो मैंने बोल रहा था कि डेट फ्री बनने का जो इतना बड़ा स्टेटमेंट है वो क्यों दिया है। Ruchi Soya hits capital market, तो रेस करने वाले 4300 करोड़ रुपीस और डेट फ्री बनना चाहते हैं। और जैसे कि हमने प्रीवियस अपडेट में देखा है कि 3300 करोड़ वो जो है नेक्स्ट मंथ तक यानी अप्रैल तक ही जो है वो पे करने वाले हैं डेप्ट क्लियर करने के लिए। और ऑलरेडी जो इन्वेस्टर्स है एंकर इन्वेस्टर्स, उनके तरफ से जो है 1290 करोड़ भी ये ऑलरेडी ले चुके हैं। और जो मैंने बोला है कि टर्म लोन जो है वो भी वो चुकाने वाले हैं। उस तरीके से जो है Ruchi Soya डेट फ्री बन जाएगा, जैसे कि उस वाले अपडेट में है। उसके बारे में भी अपडेट आएगा कि जब इनके पास पूरा फंड आता है तो कितना फंड ये डेप्ट क्लियर, क्लियर करने को लगाते हैं और कितना फंड ये जो है बिजनेस एक्सपेंशन के लिए लगाते हैं। तो यहाँ से भी कुछ फंड बचेगा और जो एस इन्वेस्टर्स है उनकी तरफ से भी जो लिया गया है एंकर इन्वेस्टर्स की तरफ से, वो भी यूज़ करेंगे कंपनी के एक्सपेंशन के लिए। तो अप्रोच और अपडेट्स और न्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे ये लगता है कि अगर जो एफपीओ है वो सिक्स फिफ्टी रुपीज़ पर शेयर अगर ऑफर किया गया है, आज 12% सब्सक्रिप्शन है, सपोज कल परसों ये 100% हो जाता है तो सेम डे फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि सिक्स फिफ्टी रुपीज़ पे जो शेयर बाय किया है वहाँ पे पर पीस ऑलमोस्ट 200 रुपीज़ का बेनिफिट, मोर देन 200 रुपीज़ का बेनिफिट जो है वो शेयर होल्डर्स होल्ड करेंगे। तो उसमें बहुत से शेयर होल्डर्स ऐसे भी रहेंगे जो इमीडिएटली प्रॉफिट बुकिंग करके जो है निकल सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बड़ी मात्रा में अगर वो इन्वेस्ट करते हैं तो डेफिनेटली मोर देन 200 रुपीज़ पर शेयर एक काफ़ी अच्छा रिटर्न माना जाएगा। अगर परसेंटेज वाइज भी हम उनको कैलकुलेट करेंगे तो मोर देन 27% का रिटर्न उनको एफपीओ ख़त्म होने के बाद ही रहेगा। तो वहाँ पे थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर आएगा, तो उसकी वजह से ऐसा पॉसिबिलिटी बन सकता है कि जो प्राइस पे एफपीओ ऑफर किया गया है उसके निचले स्तर भी हमें कुछ महीने में जो है देखने को मिल सके। ऐसा नहीं होना चाहिए लॉजिकली, लेकिन अगर ऐसा होता है तो एफपीओ के प्राइस के नीचे भी जो है हमें बाइंग पोजीशन मिल सकती है। तो जो लोग अच्छा खासा मुनाफा लॉन्ग टर्म में कमा सकते हैं, कमाना चाहते हैं या कमा सकते हैं, वो एक चीज़ डेफिनेटली फॉलो कर सकते हैं। एफपीओ को अप्लाई करने के बाद जो है अगर इसमें गिरावट आता है तो डेफिनेटली वहाँ पे वो पोजीशन अपना स्क्वायर ऑफ कर सकते हैं। लेकिन जो लोग एकदम सेफर साइड इस पर्टिकुलर शेयर में खेलना चाहते हैं वो लोग डेफिनेटली एफपीओ को अप्लाई किए बगैर इसके फॉल के लिए वेट कर सकते हैं। अगर फॉल आता है एफपीओ के प्राइस के नीचे तक का, जो कि आप देख सकते हो पिछले एक साल में जो है 629 का इसका लो है, अगर ये लेवल्स दिखती है तो वहाँ पे पोजीशन बना सकते हैं। तो पोजीशन हमेशा हमें ट्रेंचेस में करनी पड़ेगी। सपोज मैं अगर प्लान कर रहा हूँ Ruchi Soya में 10,000 इन्वेस्ट करने का, तो मैं पहले 2,000 इन्वेस्ट करूँगा एफपीओ में। उसके बाद अगर इसमें गिरावट आती है एक बड़ी वाली जो एफपीओ प्राइस के आसपास आती है, तो मैं वहाँ पे मेरी दूसरी पोजीशन बनाऊंगा three to two thousand more add करके। और जब उससे भी ज़्यादा गिरावट मुझे देखने को मिलती है तो डेफिनेटली मैं वहाँ पे जो है एक और पोजीशन बनाऊंगा, ताकि मेरा जो शेयर प्राइस है वो अच्छे से स्क्वायर ऑफ हो जाए। और जब Ruchi Soya में जो है हमें अच्छी खासी जो है रैली देखने को मिलेगी आने वाले कुछ समय में, लॉन्ग टर्म में तो ये शेयर डेफिनेटली अच्छा है फ्रेंड्स, इतना तो मैं यहाँ पे आपको फॉर श्योर बोलता हूँ, क्योंकि ऑल टाइम हाई की प्राइस अगर आप देखोगे इसकी तो 3375 है, पिछले 5 साल का चार्ट मैंने उठाया था। और मैक्सिमम को अगर हम देखेंगे तो 16,525 यहाँ पे जो है टिकट पे इसका प्राइस बता रहा है ये पर्टिकुलर।
ग्राफ। तो काफ़ी ऊपर की प्राइजेस से ये शेयर जो है नीचे आया है। अगर यहाँ पे हमें इस पर्टिकुलर शेयर के एफपीओ में चांस मिलता है और हम लॉन्ग टर्म होल्ड करने की प्लान करते हैं, और जिस तरीके से रामदेव बाबा ने बोला है कि अगर ये नंबर वन एफएमसीजी बन जाता है तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छे रिटर्न हमें मिल सकते हैं। तो यहाँ पे बात सिर्फ ये आती है फ्रेंड्स कि एक्यूरेट प्राइस पे, लोएस्ट टू लोएस्ट प्राइस पे इसको बाय करने की कोशिश करना है हमें, ताकि लॉन्ग रन में अच्छा खासा मुनाफा जो है हम कमा सके। तो एफपीओ के बाद ख़त्म होने के बाद काफ़ी ज़्यादा जो पिक्चर है वो क्लियर हो जाएगी, जो मैं मेरे वीडियोस के थ्रू आप लोगों को इमीडिएटली पहुंचा दूंगा। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एफपीओ में हर कोई अप्लाई करे और उनको मिल भी जाए, अगर सब्सक्रिप्शन बहुत ज़्यादा होता है तो। तो जिनको नहीं मिलता है वो भी इसमें बाद में प्लान कर सकते हैं कि किस तरीके की पोजीशन वो फ्यूचर में बना पाए। तो उसके बारे में टाइम टू टाइम अपडेट हमारे चैनल के थ्रू आपको मिलते रहेंगे। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए कर दीजिए ताकि आपको ऑन टाइम सारी जानकारी मिलती रहे। Thank you for watching this video.